और इसे बीच खबरों में आगे बढ़ते हैं अमारिका के ड्रोन अटाक में 10 लोगों के मारे जाने का दावा इस्थानिय नागरिकों ने किया है, 10 लोगों के मारे जाने का दावा किया है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं अफगानिस्तान में पलपल की जानगारी जीनियूस के माध्यम से आप तक पहुचा रहे हैं क्या मौजूद अस्तिती है लेकिन काबूल ड्रोन अटैक में दस लोगों के मारे जाने का दावा किया जा रहा है इस्तानिय नागरिकों ने दस लोगों के मारे जाने का दावा किया है बीत दिन अमेरिका ने काबूल में ड्रोन अटैक किया था गाड़ी में बैठे सुसाइड बॉम्बर पर अटैक किया गया और उसके बाद ये माना जा रहा था कि अमेरिका ने अपना बदला ले लिया है क्योंकि जिस तरह से काबूल एयरपोर्ट में हमला हुआ था उसमें 13 अमेरिकी सैनिकों की जान चली गई थी और जैसे ही उन सैनिकों का पार्थिव शरीर आज जब अमेरिका पहुचा तो वहाँ पर राश्पती जो बाइडन खुद रिसीफ करने के लिए आए और उन्होंने इस हमले के बाद ये कहा था कि चुन-चुन कर बदला लिया जाएगा बक्षा नहीं जाएगा जिस तरह से ये हमला किया है इसका बदला जरूर लिया जाएगा और उसी के 36 घंटे बाद अमेरिका ने काबूल में ड्रोन आटाक किया था गाड़ी में बैठे सुसाइट बॉंबर पर ये आटाक किया गया लेकिन इसी बीच स्थाने लोगों की तरफ से दावा किया जा रहा है कि 10 लोगों की मौत हो गई है स्थाने नागरिकों ने 10 लोगों की मारे जाने का दावा किया है 36 घंटे बाद काबूल में क्या होगा ये सवाल हम आपके सामने इसलिए उठा रहे हैं क्योंकि 31 अगस्त की रात अफगानिस्तान में अमेरिका की डेडलाइन खत्म हो जाएगी अमेरिका का यहाँ पर रेस्क्यू अभी भी जारी है काबूल में अभी भी 300 अमेरिकी मौजूद है तालिबान ने भी कहा है कि 31 अगस के बाद अमेरिकी हमले बरदाश्ट नहीं होंगे तो 36 घंटे बाद काबूल में क्या होगा ये बड़ा सवाल 31 अगस तक काबूल छोड़े अमेरिका ये तालिबान की तरफ से डेडलाइन दी गई है अमेरिका को तालिबान का पहले से ही अल्टीमेटम है 31 अगस के बाद अमेरिकी हमला बरदाश्ट नहीं करेंगे तालिबान अफगानिस्तान में अमारिका का रेस्क्यू ओपरिशन लगातार जारी है काबुल एयरपोर्ट पर अभी भी लोगों की भीड जमा है रेस्क्यू करने में और वक्त लग सकता है अमारिका की तरफ से कहा गया है क्योंकि अभी भी 300 अमारिकी फसे हुए है वैद दस्तावेज वाले विदेशों को आगे भी छूट मिलेगी लेगेन अब महस 36 घंटे का वक्त बचा है 31 अगस की डेडलाइन है इसके बाद क्या होगा अगर वहाँ पर इस समय सीमा के बाद भी अमेरिकी सैनिक मौजूद होते हैं तो काबूल में तालीबानियों का क्या रेक्शन हुआ काबूल से हमारे समवाद आता अनस मलिक की एक्स्क्लियूजिव रिपोर्ट आपको दिखाते हैं और अमरीका की जानेब से जो टूप फिड्रॉल की डेडलाइन है वो उसका वक्त अब करीब आता जा रहा है रॉकेट्स काबूल एरपोर्ट की जानेब फायर किये गएते खैरखाना की तरफ से जो के साउथ आफ काबूल के अंदर अलाका एक आता है जो हुकाम है उनने भी कर्फिर्म किया कि एन रॉकेट्स को में डेर इंटर्सेप्ट किया गया था जिसके बाइस ये ध्माकों की आवाज हाई बड़े जोरदार ध्माके थे जिनकी आवाज काफी दूर तक सुनी गई उसके साथ साथ ये रॉकेट एटाक काबूल एरपोर्ट पर उस वक्त किया जा रहा है जब 24 गंटे से भी कम वक्त पहले अमरीका की जानिब से काबूल में अपनी नौहीत का पहला ड्रोन स्ट्राइक किया गया जिसमें उसका दावा है कि उसने अमरीका की जानिब से आई-एस खुरासान के दो जो दर्शेदगर्द हैं उनको मारा है और साथ-साथ जो लोकल मीडिया रिपोर्ट से हमों कह रही है कि इस ड्रोन स्ट्राइक के अंदर जो सेकेंडरी एक्स्पोरूशन उसकी विज़ा से कौज हुआ उसमें तकरीबन कम असकम साथ सिवेलियन्स जो हैं साथ जो मासुम शेरी हैं और इसी पर हमारे सयोगी सिद्धान सिब्बल और रविंदर सुइंग रॉबिन हमाई साथ जुड़ गए हैं दोनों से हम जानेंगे समझेंगे हर एक पहलू को सबसे पहले सिद्धान सिब्बल आपके पास साथ हुए जो मौजुदा स्थिती बने हुई है इसको किस तरह से देखा जाए क्योंकि 31 अगस्ट डेडलाइन है और अभी भी 300 से ज़्यादा अमारे की वहाँ पर फसे हुए हैं जिनको इवाकूइट करना है देखिए सिचुएशन का भी नाजुद बनी हुई है मैं आपको बतातों 24 गंटे से कम का वक्त रहने वाला है कुछी देर बाद जब हमें पता है कि अमेरिकन्स को अफगानिस्तान चोड़ना पड़ेगा और वो चोड़ना भी चाहते हैं कहीं ना कहीं एक तरफ से हम ने देखा है पिछले एक हफ़ते के अदर काफी एक तरफ से टरर अटैक्स होगा है कल एक वाक्या हुआ था जिसके अंदर बाहर निकलने कहा रहा है जिसके अप एक फैमली थी जिस पर अटाक हुआ था और नाकी IS के जो टेररिस है जैसे US कह रहा है तो काफी confusion है काफी chaos है और इस chaos के अंदर अमेरिका निकलने की कोशिश कर रहा है वहीं अगर हम देखे रीजिनल जियो पॉलिटिक्स तो पाकिस्तान की बात कर ले चीन की बात कर ले अरूस की बात कर ले यह एक तरह से कोशिश कर रहे है अपने ओनवा इससे कि कुछ दिमा पर बातचीत हो सके तालिबान भी सकात ना चाता है तो एक chaos जरूर बना हो और इस chaos के अंदर भारत के लिए सबसे बड़ी priority अपने लोगों को निकालने मैं आपको बता दूँ आपरेशन देली शक्ती अभ अभी भी कुछ वहां पर है जादा लोग नहीं है कुछ लोग अभी नहीं है और कुछ जो अफगान सिख और हिंडू थे जो छोड़कर भारता चाहते हैं वो भी आने चाहते हैं तो वो भी बड़ा फोकस है भारता है आपको बतादू आज थोड़ी दियर बाद करीब 12 एम इंडियन सब्सक्राइब जो यूएस सेक्रियों स्टेट है आपकी लिंकल वो एक फॉर्ण मिनिस्टर्स मीटिंग होस्ट करेंगे उसके अंदर बहुत सारे देश होंगे जपैन होगा नेटो होगा चैनेडा होगा यूकी होगा फ्रांस होगा तो फोकस ही होगी कैसे कोडि आ रहा है लेकिन मेहज 36 घंटे अब बचे हैं डेडलाइन के नस्दीक पहुचने में तो क्या अगला रियाक्शन हो सकता है इसको अलग-अलग कयास लगाए जा रहा है इस पर लेकिन क्योंस की स्थिति अभी भी बनी हुई है बिल्कुल आपने सही कहा क्यास बना इसके सासर जो कबरे तालिबान की तरह से आई है बाया कतर आई है हाला कि तालिबान के एक सदस्थे ने कतर में है कहा कि भारत इस मुपमाधीब के लिए बेहत मैत पुरण देश है और उनका समूच आता है कि वो भारत के साथ अफगान उस वक्त के लिए जब तक वहाँ पे कुछ भारतिये जो फसे हैं उनको निकालना एबैक्वेशन भारत की प्रात्मिक्ता है इस वक्त और जैसे सिधान ने बताया कि अकेले भारतिये नहीं अफगानी हिंदू से जो जियारत के लिए बारत आना चाहते हैं उनके लिए ताल हैं कि लिए जब तक वो एरफोर्ट तक नहीं पहुँंचते जब तक जहाज तक नहीं पहुंचते तब तक यह बाते बे मैने रहेंगी और क्यास लगते रहेंगे वहारत तालिमान के बियान जिस तरीक से आयान ईभारत लोग्ण उसकों भी आरूक्या होगा जिस तरह की डेंडलाइन से पहले अमरीका ने जो वार्निंग देती ब्लास की उसके बावदूद भी दो तिन ब्लास को काफी सारे ब्लास होए है और लोग महां पे अभी भी एरपोट के बाद भीड अभी भी है और जो भारत को अफ़गानिस्तान चोड़ना चाहते हैं बिल्कुल सिधान्त अमेरिका बिटेन आस्ट्रेलिया टर्की समेत सौ देशों ने लगभग एक साजा बयान अफगानिस्तान पर जारी किया है जिसमें कहा गया है कि अगर जिस भी देश के नागरिक हैं जो अफगानिस्तान को छोड़ना चाहते हैं अगर कागजात उनके पा सब्सक्राइब को कि इवैक्वेशन को एक जड़ा मसला नहीं होगा पर कही ना कहीं यह वही तालिबान है जो नब्बे के तर्शक में कापी तरस्टी इस की थी आपका सवाल जायाज है कितना फेस्ट वैल्यू पे एक तरस्टीन के वर्ट को लिया जाएगा यह देखने व सब्सक्राइब कर रहा है तो और कह रहा है कि आई एस इस्लामिक स्टेंट अफॉरसन जो एक टेरर ग्रॉप है वह इत्रफ से रिस्पॉंसेबल है जो टेरर अटक्स हो रहे हैं काबूल के अंदर और वह इत्रफ से डोन अटक्स कर रहे हैं हम अपने दर्शकों के लिए थोड़ा सा और आसान कर देते हैं आपने गुड टेररिजम और बाट टेररिजम किया और कहा इसमें अच्छा बुरा किया है आतंग तो आतंग है आतंग की गतिविधी तो बुरी ही मानी जाएगी देखें आतंग तो आतंग है ये भरत कहता आया है और कहीं न कहीं दुनिया जब भी ऐसा करती है गुड टेरिजम वसेज बाट टेरिजम गुड तालिबान वसेज बाट तालिबान करती है तो कहीं न कहीं हम दे देखा है कि दुनिया भर के अंदर आतंग को लेकर एक डाइ 1996 में एक प्रस्ताफ पेश था था, United Nations में, उसे कहते हैं CCIT, यानि Comprehensive Convention on International Terrorism, उसका एक मकसर था, कि दुनिया में common definition होनी चाहिए, आतंकवाद को लेकर, 20 साल मुने को आया, आज भी एक consensus नहीं पनभाया, United Nations में ही आतंकवाद को लेकर, आतंकवाद क्या है, और अब जब Taliban काब में आ गया है, तो अब हम फिट से एक narrative देखने है, गोड तालिबाद मोंसे बाद चाहिए, एक तरफ से एक narrative आ रहा रहा है, ठीके सिर्धान, बहुत शुक्रिया, रविंदर सिंह, रविंजी आपका भी बहुत शुक्रिया, मैसा जुने के लिए, लगातार और जानकारी आ आते रहेंगे, लेकिव प्रिजेंटिग वी न्यूस आप, अवेलेबल और गूगल प्ले आप स्टोर, डाउनलोड इट नाव